तो मैं वन वाई वन को डिसकस करूँगा और कौसंद के सास में मैं डेटील एक्प्लीनिशन दोंगा अगर मैं एक कौसंद डिसकस करता हूं तो उसके सास मैं कम से गम आप लोगों को तीन से चार कौसंद और शीखने को मिलेंगे तो मैं first question और जो यह question है acid and base पर base question है तो मेरे पास में जो first question है that is the gel में carbon dioxide प्रवाहित करने पर soda water की प्रकलती होती है वो कि step की प्रकलती होगी तो अगर मैं इसकी बात करता हूं मेरे पास में water होता है water का meaning क्या है H2O H2O मेरे पास में water हुआ अगर मैं इसमें CO2 को pass कराया तो मैंने CO2 pass किया तो मेरे पास में क्या मिलने वाला है मुझे मिलेगा H2CO3 तो H2CO3 को मैं क्या बोलता हूं this is the carbonic acid and this is carbonic acid अब इसकी nature कैसा होने इसके अगर मैं nature की बात करूंगा जो H2CO3 होता है H2CO3 क्या गलता है यह dissociate होता है dissociate किसमें होता है H plus HCO3 negative तो जो H plus आयन हुआ जो proton है H positive इसका meaning क्या हूआ यह मुझे कैसा nature so करेगा acidic nature मुझे so करने वाला है यह मुझे acidic nature so करने वाला है acidic nature का meaning यह हुआ it's so the acidic nature और इसका जो pH होगा that will be the decreasing pH इसका decrease करेगा अगर इसका pH decrease करेगा तो यह किस step की nature so करने वाला है तो इसका answer होने वाला यह अमली प्रकरती को show करेगा तो इसका right answer क्या होगा that is the अमली प्रकरती को यह so करने वाला है तो next question की अगर मैं बात करूंगा और हाँ एक चीज करता हूँ तो इसको soda water भी बोलता हूँ मैं क्या बोलता हूँ इसको मैं soda water बोलता हूँ और जो यह मेरे पास में soft drinks होती है उनमें यह फिल होता है उनमें यह बहरा जाता है soft drinks के अंदर और यह weak acid है और यह weak acid है वीक acid वो acid होते हैं जिने हम लोग क्या करते हैं अपनी daily life में यूज करते हैं जैसे मेरे पास मैं अगर मैं weak acid के example की बात करूँगा तो मेरे पास मैं बहुत सारे weak acid है weak acid की अगर मैं बात करता हूँ तो एक मेरे पास में oxalic acid है वो भी मेरे पास में weak acid होता है अगर मैं oxalic acid की बात करता हूँ तो oxalic acid क्या है ये भी weak acid है मेरे पास में एक मेरे पास में जो tartic acid होता है ये भी मेरे पास में कैसा acid है weak acid है कारड़ोनिक एसे जो H2, Cu3 कि मैंने बात की ये भी मेरे पास में क्या है वीक एसेड है तो इस टाइब की एसेड होते हैं उन्हें मैं क्या करता हूँ खाता हूँ और जो वीक एसेड होते हैं उनकी जो pH value होती है वो क्या होती है pH value उनकी 3 to 6.9 होती है Now we will move on to the next question. Next question will be the, निमलिकत मैंसे कौन सा लुईस अमल नहीं है? अगर मैं लुईस अमल की बात करूँगा, तो मेरे पास में क्या है? एशेड को डिफाइन करने के लिए मेरे पास में थ्री थियोरी होती है. तो जो सबसे फश्ट थियोरी है मेरे पास में, अगर मैं उस थियोरी की बात करता हूँ, तो वो है मेरे पास में आर्णी हेनियस थियोरी. तो जो आर्णी हेनियस थियोरी है, इस थियोरी में क्या होता है? कि अगर acid है मेरे पास में कोई भी और अगर वो water के साथ में react करता है H2 के साथ में उसने react किया तो मुझे क्या करेगा H plus और H3O positive या तो hydrogen positive या hydronium positive iron मुझे को देता है उसको मैं क्या बोलता हूँ Rhenius theory के नाम से मैं उसको जानता हूँ या अगर मेरे पास में जो base होने वाला है जो base अगर H2 के साथ में reaction करेगा तो मुझे क्या मिलने वाला है मुझे OH negative मिलने वाला है तो this is the first theory इसके basis पे भी मैं acid को बता सकता हूँ तो यह first theory है second theory मेरे पास में होती है bronze tent and lorry theory अगर मैं second theory की बात करूँगा तो second theory है मेरे पास में bronze tent and lorry theory तो breast tent and lorry theory में क्या होता है जैसे अगर मैंने acid की बात की तो acid का क्या work रहने वाला है acid proton को donate करता है acid क्या करता है proton को donate करने का काम करता है और जो मेरे पास में जो base होता है base क्या करता है proton को accept करने का काम करता है यहां मैं बोल सकता हूँ electron को accept करने का काम करता है यह acid होता है यह base होता है तो यह मेरे पास में second theory है और अगर मैं third theory की बात करूँगा that is one of the most important theory उसको मैं बोलता हूँ Lewis theory इस Lewis theory में क्या होता है कि जो मेरे पास में acid होने वाला है अगर मैं acid की बात करूँगा तो acid क्या करेगा electron को accept करने का काम करता है electron को यह क्या करता है electron accept करता है एका meaning होता है accept करना और अगर मैं base की बात करूँगा तो base मेरा क्या होगा electron को donate करेगा कि अगर है electron को डोनेट करने का काम कौन करेगा, बेस करेगा, तो now हम समझते हैं कि जो हमारे पास में जो कौशन है, कौशन में given है, कौशन में पूछा गया है, निमल मैंसे कौन सा लुईस अमल नहीं है, तो हम देखते हैं कि कौन सा इलेक्टोन को असेप्ट करने का काम करता है, तो देखते कि कौन electron को accept और कौन donate करने का काम करता है तो मेरे पास मैं जो question है that is the first मैं लेता हूँ NH3 मैंने NH3 को लिया तो अगर मैं NH3 को देखूंगा यह मेरे पास में क्या है N यह मेरे पास में H यह मेरे पास में H और यह मेरे पास में H अगर मैं N के outer more shell में electron देखने वाला हूँ तो N क्य हिड्योजन के पास में एक इलेक्टॉन होता है अगर मैं यहां यहां बॉंड की बात करूएंगा तो मैंने इसको इससे connect किया तो मेरे पास में क्या हुआ जो एक lawn pair electron है वो रह गया तो यह lawn pair electron क्या होगा कि इसको यह यहां पर क्या हो जाएगा यहां इसको दे दिया जाएगा तो यहां से इनको क्या कि electron को donate किया तो अगर electron को any species if donating the electron तो इसका meaning क्या हुआ कि यह कौन सा यह Lewis base है इसको मैं क्या बोलूँगा अगर यह electron को accept करता तो इसको मैं बोलता Lewis acid लेकिन इन्होंने क्या कि electron को donate किया है ना कि accept किया अगर मैं second example की बात करता हूँ जैसे मेरे पास में BF3 है तो BF3 में क्या होगा यह मेरे पास में B होगा this is the F, this is the F and this is the F मुझे पता है boron, boron क्या दो last electronic configuration गर में करता हूँ तो 2 and 3 होता है तो इसमें क्या यह मेरे पास में 1, 2, 3 electron इसके outermost shell में होंगे fluorine का 9 होता है इसमें save-in होने वाले 2 यह रहे, 2 electron यह हैं और 2 electron मेरे पास में यह हैं और 1 electron इसका है, save-in इसमें होगे, ऐसी save-in इसमें भी save-in होने वाले हैं इसके पास भी save-in होगे इसके पास भी save-in होने वाले हैं, यह इसके पास में save-in होगे तो यह क्या करेगा, इसने इसके साथ में bond बनाया इसने इसके साथ में bond बनाया इसने इसके साथ में bond बनाया तो bond बनाने के बाद में मुझे पता है कि इस पर भी 8 electron होगे इस पर भी 8 electron है इस पर भी 8 electron है लेकिन जो B है B पर 8 electron नहीं है तो जो इसके पास में ये lawn pair जो electron बचे हुए हैं जिन्होंने कोई भी उनका involvement नहीं है तो वो क्या करेगा यहां से इनको ये दे देगा तो इन्होंने क्या किया जो B था any type of species that is accepting the electron तो इन्होंने क्या किया जो lawn pair electron थे जो shared electron थे वो किस ने accept कि बुरून ने accept किये तो इसका meaning क्या हुआ कि ये acceptor है और acceptor होता है तो उसको मैं Lewis acid बोलता हूँ तो अगर मैं अब question की बात करूँगा तो यही मुझे ये question में given है कन्यमलेकित मैंसे कौन सा योग कि Lewis aml नहीं है तो जो NS3 है ये Lewis aml नहीं है It is the Lewis base और ये मेरे पास मैं जो भी ALCl3 BF3 and FeCl3 ये कोन है Lewis acid है और एक चीज़ का इसमें और ध्यान रखना है कि अगर मैं Lewis acid और Lewis base की बात करता हूँ तो इनके अंदर जो bond होता है That is the coordinate covalent bond कौन सा bond होता है इनके अंदर Coordinate Covalent bond होता है तो ये question बहुत बहुत बार पूछा जाता है कि इनके अंदर कौन सा bond होता है तो ये होजाएगा coordinate covalent bond होता है तो ये भी बात हमें ध्यान रखना ही पड़ेगी अगर ये question आता है यहां से और question किस तरीके से design हो सकता है जो examiner होगा वो किस तरीके से question को design करेगा एक तो इस तरीके से पूछ लेगा मैंसे कौन साल Lewis aml नहीं है एक ये question भी पूछा जा सकता है कि जो Lewis aml defines the तो उसमें देदेगा electron acceptor electron donator तो इस तरीके से भी वो MCQ बना सकता है तुम्हारा क्या answer हो जाएगा कि जो Lewis aml होता है Lewis acid होता है that is accepting the electrons if Lewis base होगा that is donating the electron तो ये question समझ में आया नहीं आया next question की अगर मैं बात करता हूँ तो next question मेरे पास में होने वाला है next question मिल भी दा next question है मेरे पास में ये एक table दी हुई है इसमें कुछ name ये table first है and table second इसमें कुछ name है मुझे matching करनी है तो जो सबसे पहला name है मेरे पास में that is the neilat होता नीले थोते को मैं क्या बोलता हूँ इसका जो chemical formula होता है उसे मैं copper sulfate के नाम से जानता हूँ तो अगर मैं copper sulfate की बात करूँगा तो जो copper sulfate का जो formula होता है उसे मैं क्या बोलता हूँ cuSO4.5H2 और जो copper sulfate होता है इसके हमें use कहां करता हूँ तो इसका यूज होता है जो algae होती है, algae को remove करने में इसका हमें use करता हूँ, ये कुछ ना सकता है कि नीले थोते का काम क्या रहता है, इसका work क्या रहता है, तो इसका use क्या होता है, algae removal में ये use होता है, और इसका formula अगर आएगा तो तो मैं write down करना है, cuso4.5s2, ये first हुआ, तो पहले का concern हो जाएगा fourth, next है आपके पास में ipsum salt, ipsum salt का meaning क्या होता है, mgso4, तो mgso4 कौन है, ये तुमारे पास में है, mgso4.7s2, तो दोनों में से कोई भी पसन आ सकता है, इpsum salt का formula क्या होता है, तो आप बता रहेंगे, magnesium sulfate होता है, और इसका ये chemical name भी आ सकता है, इpsum salt के हमसे तो आप बता रहेंगे, mgso4.7s2 या magnesium sulfate, अगर मैं यहीं baking soda की बात करता हूँ, तो baking soda मेरा क्या होता है, baking soda को बोलता हूँ, sodium bicarbonate, और जो caustic soda होता है, उसको मैं क्या बोलता हूँ, sodium hydroxide, अब मैं 1-1 करके, पहले मैं समझता हूँ, baking soda के बारे में, तो जो मेरे पास में जो baking soda है, उसके बारे में मैं समझता हूँ कि baking soda क्या होता है, तो baking soda में सबसे पहले तो इसका हमें chemical formula learn करना पड़ेगा, जो इसका chemical formula होता है, that is the NaHCO3, यह इसका chemical formula होता है, NaHCO3, अगर मैं इसके chemical name की बात करूँगा, जो इसका chemical name होता है, वो होता है sodium bicarbonate, तो यह बहुत sodium bicarbonate, यह भी question आ सकता है, और next question, तुमसे बूचा जा सकता है, और sodium bicarbonate हो गया, उसके बाद में इसको मैं baking soda भी बोलता हूँ, और इसको मैं खाने का soda भी बोलता हूँ, अगर मैं हिंदी में बात करूँगा, तो इसको मैं खाने के soda भी बोलता हूँ, खाने का soda, भी बोलत अच्छा ताब next question मेरे पास में और इससे क्या बन सकता है it is used to making the filthy material filthy material का मीनिंग क्या होता है कि जैसे जो फुलाने जैसे इससे क्या है कि जैसे कोई भी material है वो फूल जाता है तो इसको मैं किसमें यूज करता हूँ filthy बनाने के लिए जैसे मेरे पास में अगर कोई भी चीज है तो जो filthy बनाने के लिए मैं इसको यूज करता हूँ और यह किसमें यूज होता है जो मेरे पास में fire extinguisher होती है fire extinguisher में इसका यूज होता है fire action regression में इसका यूज करता हूँ उसमें यूज कैसे होता है जैसे मेरे पास में ये एक slendherical है तो यहाँ क्या है कि यहाँ मेरे पास में H2SO4 का एक bottle है, और यहाँ मेरे पास में क्या होता है ANH CO3 होता है जब ये react करती है तो react करने बेस्ट मुझे कहा कि CO2 gas release होती है अब जब CO2 gas release होती है तो यह क्या करती है जो fire होती है उसको रोकने का काम करती है उसको बुछाने का काम करती है तो यह fire action operation में यूज होता है और इसका यूज कहा होता है कि जो मेरे paint के दाग होते हैं जो paint के दाग लग जाते हैं जो धब्बे होते हैं उनको यह तो उसको यूज करने के लिए मैं किसका यूज करता हूँ जो मेरे पास में ओकजिलिक एसेड का यूज करता हूँ और इसका यूज कहा होता है अगर मैं और इसके यूज की बात करूँगा इट इस यूज टू मेक दा फर्मेंटेशन प्रोसेस यह जो فर्मेंटेशन प्रोसेस होता है इसमें इसको यूज करता हूँ इसमें प्रोसेस का मीनिंग क्या है कि जब हम कभी हुए केक बनाते हैं कि यूज होता है तो यह मेरे पास में मैंने NAS-COO3 के बारे Sempre 然後 7 की बारे में enjoy होता है पहला क्या है फाय एक्टनोशन में यूज होता है इसको sodium bicarbonate के नाम से जाना जाता है यह बैकिंग soda होता है इसे खाने का soda बोलते हैं filthy material बनाने में यूज होता है जो paint के दाग दब्बे होते हैं उनको अठाने के लिए इसको यूज करता हूँ यह मेरे पास में क्या हुआ sodium bicarbonate अगर मैं next की बात करता हूँ तो next मैंने भी बताया था कि मैं और डिसकस करूँगा तो इससे क्या है एक तो यह पास समझ में आती है इसको मैं क्या बोलता हूँ इसको मैं sodium hydroxide बोलता हूँ पहला तो यह बात आपको समझ नहीं है कि इसको मैं sodium hydroxide बोलता हूँ इसको मैं क्या बोलता हूँ यह मेरे पास में strong base होता है और इसकी जो पहली होती है वो नियलर 14 के एककोल होती है यह भी बात आप जानती होंगे one of the important thing इसको क्या करता हूँ मैं सोब बनाने में जो सोब होता है जो सावन होता है तो कैसा सोब बनाने में हाड सोब बनाने में मैं यूज करता हूँ जो कफूर सावन होता है उसको बनाने में NOH का यूज करता हूँ तो ये मेरे पास में इतनी यह मेरे पास में इसका NOH की बारे में मैंने समझा अब हम मूब करते हैं जो मेरे पास में question था तो अगर मैं question की बात करूँगा तो question क्या था मेरे समझ में आ गया जो नीला थोता है उसका answer है 4 और जो Ipsum salt है उसका answer है 3 और baking soda का answer है 431 तो 431 कौन से में? तो इसका जो right answer होगा that is the D 431 and baking soda कास्टिक शोड़ा means sodium hydroxide तो यह हो जाएगा 431 to D will be the correct answer now we will move on the next question next question will be the IOD करत लवड में रहता है यह मेरे पास में next question है कि जो IOD करत लवड होता है उसमें क्या चीज़ रहती है तो जो IOD करत लवड का मीनिंग होता है को उसमें जैसे क्या के चीज़ होती है एक तो मेरे पास में potassium iodide क्याई होता है एक मेरे पास में sodium iodide होता है Na2i तो यह सब चीज़ें इसके अंदर IOD करता है तो इसका जो right answer हो जाएगा that is the potassium iodide will be the right answer अगर मैं next question की बात करता हूँ तो next question मेरे पास में होने वाला है कि copper sulfate का जलिय घोल अमलिय होता है क्यों कि इस लवड का तो यह question मुझे बताना है कि इसका अगर जलिय घोल अमलिय होता है तो वो क्यों होता है तो यह मुझे इसका answer बताना है कि किस तरीके से इसका जलिय घो अमले होता है तो अब देखो अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो मेरे पास में Kauphar Sulfate है Kauphar Sulfate मैं जानता हूँ मेरे पास में क्या होता है Cu SO4 होता है अगर मैंने Cu SO4 को H2O के साथ में react कराया तो जब मैंने adult कराया तो मुझे क्या मिलने बाला है । H2SO4 मिलने वाला है H2SO4 जो H2SO4 है यह क्या है? acid है तो इसकी वज़े से जब मैंने इसका जल अपगटन कराया जल अपगटन का मीनिंग क्या है? कि we are reacting with the water जब मैंने water के साथ मैं react कराया तो मुझे क्या मिला? H2SO4 मिला H2SO4 की वज़े से जो इसका जली ये गोल है वो कैसा हो जाएगा? जली ये गोल इसका अमली हो जाएगा तो जो इसका राइट आंसर है राइट आंसर इसका क्या होने वाला है? जब मैं इसका जल अपगटन करूंगा तो उस पर मुझे इसका जो गोल मिलने वाला है वो कैसा हो जाएगा अमली हो जाएगा तो इसका राइट अंसर हो जाएगा जलब गठन we will move on the next question next question है रासाइनिक उध्योग में कौन सा तेजाब मूल रासाइनिक माना जाता है तो अगर मैं रासाइनिक उध्योग की बात करता हूँ जो chemical industries होती है तो अगर मैं उनकी बात करता हूँ तो वहाँ पर जो सबसे ज़्यादा जो important जो acid होता है तो उसे में क्या मानता हूँ तो वो मेरे पास में H2SO4 होता है क्या होता है H2SO4 अब थोड़ा H2SO4 के बारे में समझते हैं कि जो मेरे पास में H2SO4 है कौन-कौन से फैक्त है इसको मैं क्या बोलता हूँ? अमलो का राजा बोलता हूँ आम लोगों का राजा बोला जाता है यह मोलता हूं King of all the acids यह में बोल सकता हूं और इसके बारे में क्या fact है कि इसको मैं oil of withdrawal भी बोलता हूं क्या बोलता हूं इसको मैं oil of withdrawal भी बोलता हूं और क्या होता है कि जो H2SO4 होता है यह क्या है कि जो बैटरी होती है हमारी बैटरी बैटरी के अंदर यह फिल होता है किसके अंदर इसे बैटरी के अंदर हम फिल करते हैं अब बैटरी के अंदर क्या होता है कि 62% तो मेरे पास में distilled water होता है जो distilled water होता है वो 62% होता है और 38% म इसका आंसर किया हो जाएगा, correct answer is 2-3 चीज रिलेटेड जानी, अमलों का राजा इसे कहा जाता है, first is oil of withdrawal के नाम से जाना जाता है, ये second ही हुई, और जो third चीज है, अगर मैं उसकी बात करूँगा, तो third चीज क्या है, कि इसको में जो bad tea होती है, जो bad tea हम घरों में यूज करत होता है, now we will move on the next question, और भी इसमें हैं, जैसे HNO3 है, इसको मैं क्या बोलता हूँ, nitric acid बोलता हूँ, सोरे का आमलों बोलता हूँ, STL क्या होता है, ये hydrochloric हमलों होता है, इससे relative हम fact पढ़ेंगे, H2CO3 क्या होता है, जब मैं H2O plus CO2 को जब मैं react कराता हूँ, तो मुझे H2CO3 मिलता है, this is the carbonic acid, और this is the soda water, जो soft drinks होती है, उनमें मैं इसको fill करता हूँ, अब हम discuss कर लेते हैं, थोड़ा सा, STL की उपर, अगर मैं STL की बात करूँगा, तो ये one of the most important, सबसे पहले तो मुझे ये ही समझना है, जो इसकी value होती है, pH value, pH value इसकी 0 से 1 के बीच में लाई करती ह है, first question, जो pH value होती है, वो 0 से 1 के बीच में लाई करती है, next मुझे क्या समझना है, कि ये भी strong acid होता है, क्या होता है, और जो strong acid होते हैं, उनको क्या है कि हम खाते नहीं है, हम BK acid को खाते हैं, जो strong acid होते हैं, उन्हें हम नहीं खाते हैं, और ये cleaning में यूज होता हूँ, ये cleaning क्लीनिंग परपस से यूज होता है और इसका क्या काम रहता है कि जो हमारे इस्टूमक में पाया जाता है किसके अंदर पाया जाता है जो हमारा इस्टूमक है जो पेट है इस्टूमक के अंदर ये पाया जाता है और भी इसके बहुत सारी वग रहे हैं और इसका क्या काम रहत के जो मायक्रोपों को hoते है質 करने का काम करते हैं और हमारे H2 मक में एक रैनिन और जो पेपसिन हर्मोन होते हैं, उनको एक्टविट करने का काम कौन करता है? उनको एक्टविट करने का काम SCL करता है. तो यह सब SCL से रिलेटेड मेरे पास में बात हैं. और भी हम SCL से रिलेटेड चीज़ें पढ़ते रहेंगे आगी. नेक्स्ट क्वेशन मेरे पास में आने बाला है, इसका समझ में आ गया, क्वेशन H2SO4, इसका यह करेक्ट आंसर होने बाला है, H2SO4, H2SO4 will be the correct answer. Now we will move on to the next question. Next question we have. निम्न मैंसे कौन से एक अमली अविलियन का समझ पी-एच माने? अगर मैं पी-एच की बात करता हूँ, तो पी-एच का मतलब होता है, मेरे पास में यह पी-एच एक स्केल था. क्या था पी-एच स्केल था? इससे मुझे यह पता लगता है, कि अगर मेरे मेरे पास में कोई भी compound है, तो that is the acidic और that is the basic nature. उसका जो nature है, वो acid nature का है या basic nature का है. तो जो पी-एच स्केल है, उसको मैं समझाता हूँ कि पी-एच स्केल होता क्या है? यह मेरे पास में एक पी-एच स्केल है, तो इसको सबसे पहले तो यह समझो कि यह दिया किसने था, तो यहां तुमारे पास में 14 होता है, यह 0 होता है तो अगर मेरा पी-एच है, वो अगर less than 7 है और यहां अगर greater than 7 है तो इसका meaning यह होओ, कि मेरे पास में कौन सा nature है? То इस is the acidic nature और अगर greater than 7 हुआ तो यह मेरे पास में कह समा changed due after on this is the basic nature और अगर मेरे पास में leaving saving होता है. तो मेर तो इन्होंने जब इस skill को दिया था तो यह जब टाइम था 1909 यह NCRT में दिया हुआ है और यह 1913 लेकिन जब यह question paper में पूछा जाता है तो कभी-कभी दोनों year दे दी जाती है अगर पीएच मेरा only 7 होता है तो उसे मैं क्या बोलूँगा न्यूटल बोलने बाला हूं तो यह बास समझ में आई पीएच इसके से लेटर अब क्या है कि क्या पूछा है कि निम्न मैंसे कौन साइक अमली बिलियन का संभव पीएच है अमली बिलियन का मीनिंग है अगर मेरे पास में acidic solution होने बाला है तो acidic solution का मीनिंग क्या है pH is less than equal to shaven अगर pH less than equal to shaven होगा तो आंसर क्या हो जाएगा इसका 6 will be the correct answer now we will move on the next question next question मेरे पास में है कि निम्न मैंसे किसका pH मान shaven है तो देखो pH मान shaven किसका होता है जो मेरे पास में शुद्ध पानी होता है distilled water होता है उसका जो pH होता है वो shaven होता है neutral billion होता है उसका pH saven होता है तो इसका जो answer होने वाला है अप्युक्त मैंसे कोई नहीं अप्युक्त मैंसे एक सिया देख तो इसका जो right answer है that is the right answer we will move on the next question pH एक मूल्यंक दरसा आता है तो मैंने अभी बताता है कि what pH so pH हमें क्या so करता है तो यह मैंने बता दिया कि it's so the acidic और basic nature of a solution अगर मेरे पास में कोई भी solution है तो उसका acidic और basic nature को यह so करने वाला है तो कौन सा इसका right answer हो जाएगा the right answer वी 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 ता वी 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 the right answer now we will move on the next question next question मेरे पास में कि जो gold smith होते हैं स्वर्ड कारों द्वारा प्रियोग में आने वाला aquiragia nimlicate को मिला कर बनाया जाता है अब मैं aquiragia solution की बात करता हूँ तो aquiragia solution क्या होता है मेरे पास में जो aquiragia solution इसको मैं aquiragia को मैं royal water के नाम से भी जानता हूँ क्या किसके नाम से जानता हूँ royal water के नाम से भी जानता हूँ यह royal water के नाम से भी आ सकता है इसमें क्या होता है कि जो three parts होते है वो HCl का होता है plus HNO3 होता है उसको मैं क्या बोलता हूँ aquiragia बोलता हूँ और इसकी एक condition और यह क्या गरता है it dissolve the noble metal होती है उनको यह अपने अंदर क्या कर लेता है डिजॉल्व कर लेता है तो इट डिजॉल्व plus hydrochloricum B will be the right answer now we will move on the next question next question है मेरे पास में कि anti-acid होते है तो अगर मैं anti-acid की बात करूँगा तो anti-acid का meaning होता है कि ऐसे compound जो acidity को खतम करते हैं उनको मैं क्या बोलता हूँ anti-acid बोलता हूँ जो anti-acid होते हैं उनको actual मैं क्या है वो भस्म होते हैं बस्म को मैं मैं क्या बोलता हूँ बेस बोलता हूँ क्या बोलता हूँ मैं बेस बोलता हूँ अब इक इस तरीके से मैं इनको anti-acid बोला एक इस तरीके से acidity को खतम करते हैं जैसे हमने देखा होगा कि जब कभी हम ज़्यादा खाना खा लेते हैं तो ज़्यादा खाना खाते हैं तो होने के लिए हम क्या करते हैं इनु लेते हैं क्या होता है मेरे पास मैं Mg-os का फ्री पास होता है, और इस्टो ओमक के अंदर, ऐसेड रिलीज होता है तो इसलिए, इसलिए, मैं मेरे पास में MgCl2 बन जाएगा पिलस यहां से S2 बन जाएगा और जो हमारे stomach में जो acidity थी वो खतम हो जाएगी तो इसलिए मैं इसको anti-acid बोलता हूँ तो anti-acid कौन होते हैं जो acidity को खतम करते हैं और इसका यह reaction होता है MgCl2 बन जाएगा तो anti-acid कौन है इनको मैं बस सुम बोलता हूँ इसका answer क्या हो जाएगा यह base होते है Next question मेरे जब ही तो हम इनो लेते हैं जब हमारे stomach के अंदर acidity बनती है Next question baby धोने का सोडा मैंने पहली बता दिया है धोने का सोडा होता है खाने का सोडा होता है इनको बड़ा ध्यान देना है sodium carbonate इसका chemical name होता है क्या बोलता हूँ इसको में sodium carbonate यह ध्यान लखना होता है हमें और अगर मैं baking soda की बात करता है यह मेरे पास में NaCO3 क्या होता है baking soda होता है H का मतलब होता है by NaCO3 इसका मीनिंग क्या हुआ this is the sodium bicarbonate NaOH आहा है और लिए टोल लिए this is the sodium hydroxide strong base होता है और अगर मैं CAOH के hold price की बात करता हूँ तो CAOH का hold price का मीनिंग क्या हुआ this is the calcium hydroxide इसको मैं क्या बोलता हूँ slack lime बोलता हूँ भुषा हुआ चूना बोलता हूँ इसको जब हम 5 उपारी होता है उसमें यूज करते हैं और इसका जो right answer होने बाला है तो अनभुषा मेरे पास में चूना होता है उसको जैसे मेरे पास में CAO है इसको मैं क्या क्लाम बोलता हूँ तो CAO क्या करता है कि अगर CAO को मैं H2O के साथ में react कराता हूँ तो मुझे क्या बन जाएगा CAO का full price बन जाएगा तो जो CAO का whole price है इसको मैं avoid washing में भी use करता हूँ तो this is the right answer Na2CO3 और मैंने जो भी इसके अंदर option है वो भी आने समझ ली अब भी ब्लोग ओन दी next question next question मेरे पास में है कि जो backing soda है I have already discussed what is the backing soda तो जो backing soda है वो क्या है sodium dihydrogen carbonate या sodium by carbonate या तो मैं इस तरीके से बोल सकता हूँ NaHCO3 तो इसका जो मेरे पास में जो answer होने वाला है that is the question number इसको देखते हैं इसका जो right answer होने वाला है वो क्या होगा sodium dihydrogen carbonate होगा या sodium hydrogen carbonate होगा या sodium carbonate होगा इन में से कोई नहीं या sodium hydrogen carbonate होगा तो मुझे पता है कि अगर मैं baking soda की बात करता हूँ तो मेरे पास में क्या formula होता है NaHCO3 तो या तो H को मैं बाई बोल सकता हूँ और या मैं इसको hydrogen बोल सकता हूँ तो इसका जो right answer है वो क्या होने वाला है sodium hydrogen carbonate इस से related जो भी fact ने I have already discussed in the previous questions now we will move on the next question तो मेरे पास में जो next question है same question है कि खाने का soda है उसे मैं क्या बोलता हूँ तो मैं again बता रहा हूँ कि मेरे पास में जो खाने का soda हो या मेरे पास में baking soda हो ये दोनों चीज़ से होती है या मेरे पास में sodium bicarbonate हो तो इसका जो chemical name होता है that is the NaCO3 ये इसका chemical formula होता है NaCO3 और जो chemical name होता है sodium bicarbonate तो मैं खाने के soda को क्या बोलने बाला हूँ sodium bicarbonate baby the right answer next question baby the this is question already discussed you know नीला थोता means copper sulfate it means A का 4 हो जाएगा epsom salt होता है magnesium sulfate इसका हो जाएगा तुमारे पास में 3 baking soda, sodium bicarbonate and caustic soda, sodium hydroxide तो answer will be the 4, 3, 1, 2 D will be the right answer next question, this is the same question then D will be the right answer this is the important question एक अग्यात गैस जल में सीगरता से घुल जाती है अग्यात गैस की बात करता हूँ तो वो जल में सीगरता से घुल जाती है गैस ये जल ये घुल में लाल निटमस लीला हो जाता है यह गैस hydrogen chloride के साथ सफेद धुम्र भी देती है यह अग्यात गैस है तो ऐसी जो गैस का है उसको मैं क्या गोलता हूँ this is the ammonia इसका right answer क्या होने वाला है ammonia होने वाला है अब इससे एक related factor लिटमस पेपर तो जो लिटमस है उसके बारे में थोड़ा समझते है कि उसका क्या work रहता है किस तरीके से वो काम करता है तो अगर मैं लिटमस पेपर की बात करता हूँ तो जो मेरे पास में जो लिटमस पेपर होता है तो इसमें हमें दो चीज़ समझ नहीं है कि लिटमस पेपर में, एक तो मेरे पास में acidic medium होता है, और एक मेरे पास में क्या है basic medium होता है तो लिटमस पेपर है, उसमें क्या अगर acidic medium है तो उसके लिए तुम यह चीज़र ध्यान रखो B, A, R अगर acidic medium हैं तो B.A.R. का मीनिंग क्या हुआ कि अगर आपके पास में blue litmus paper है कैसा paper है blue litmus paper A.K.A.E. का मीनिंग हुआ blue litmus paper ठेकर न employ litmus है A.K.A. M.A.E. का मीनिंग हो जाएगा acidic medium है, कैसा medium है acidic medium है, तो उसका जो color है वो कैसा हो जाएगा, वो red colour में change हो जाएगा तो यह तो होता है किस के लिए acidic medium के लिए और अगर मेरे पास में यहीं red litmus paper होता red litmus paper तो अगर और मेरे पास में medium होता basic तो मैंने क्या learn कर रखा है rbb तो इसका meaning हुआ red litmus paper है मेरे पास में b मेरे पास में क्या है basic media में तो वो किस में convert हो जाएगा वो blue litmus paper blue color में convert हो जाएगा तो इस चीज को समझने के लिए तुम BAR and RBB ये चीज तुम्हें ध्यान रखनी है कोई भी question आता है confusion create करता है कि इसका answer blue में convert होगा या red में convert होगा तो अगर आप you are learning this thing कि BAR and RBB then you will not be the confused in this question and you will solve correct question now and next we are going to understand litmus paper तो जो litmus paper होता है उसका जो color होता है ये actual में क्या है कि 8 से 9 color में आता है 8 से 9 color में exist करता है लेकिन जो इसका natural color होता है वो इसका color होता है जो इसका natural color है वो होता है purple color कौन सा color होता है परपल कलर होता है अब यह है कि यह बनता किस से है तो जो लिटमस पेपर होता है यह किस से बनता है एक लाइकन से बनता है किस से बनता है यह लाइकन से बनता है अब लाइकन क्या होता है जो लाइकन है यह क्या है कि एक तरीके से एक प्लांट होता है यह किस के अंदर आता है जो फैलोफाइटा के अंदर आता है अब अगर मैं राइकेंद की बात करूँगा तो इसमें क्या होता है मेरे पास में algae होती है algae और fungi ये दोनों चीज मेरे पास में होती है तो जो algae होता है उसके अंदर तो chlorophyll पाया जाता है और जो fungi होता है वोई अपना खाना नहीं बनाते हैं लेकिन फंजाई की क्या है जो water capacity होती है water holding capacity more होती है और इनके पास में क्या है जो algae होते हैं वो अपना खादा खुद बनाते हैं तो ये क्या करता है यहां से ये water ले लेता है algae तो अपना खाना बन जाता है तो इन दोनों में जो relationship होती है that with the symbiotic relationship भी आशो करते है तो ये litmus papers related इसमें चीज हैं और भी मेरे पास में कुछ natural indicator होते हैं अगर मैं natural indicator की बात करूँगा तो सबसे पहले मेरे पास में है methyl orange सबसे पहले मेरे पास में कौन सा है methyl orange है और अगर मेरे पास में litmus paper है और अगर acidic medium है तो जो methyl orange होगा और अगर मेरे पास में acidic medium है और एक मेरे पास में basic medium है तो अगर में acid medium में बात करूँगा अगर मेरे पास में artificial indicator methyl orange है तो litmus paper है तो acidic medium है तो उसका color कैसा हो जाएगा red हो जाएगा और अगर मैं basic medium में बात करूँगा तो उसका color कैसा हो जाएगा यलो हो जाएगा अगर मेरे पास में artificial indicator है next मेरे पास में होता है finophthalene अगर मैं finophthalene की बात करूँगा तो finophthalene में क्या होता है finophthalene finophthalene में क्या होता है कि यहां acidic medium में कोई भी change नहीं होता तो यहां no change रहेगा और अगर मैं basic में बात करूँगा तो basic में यह क्या हो जाता है और भी मेरे पास में होता है turmeric आपने हल्दी को देखा होगा जो turmeric होता है तो turmeric में क्या रहता है कि यहां acidic medium में तो कोई भी change नहीं रहता है लेकिन अगर मैं basic medium में बात करूँगा तो यहां पर एक ऐसा हो जाता है, red हो जाता है तो यह basic fact थे, जो इससे समझ नहीं थे, यह भी question यहां से बनता रहता है हमारे acidic medium में और basic medium में natural indicator से, जतना litmus paper से related था each and everything I have been discussed, next question, we have the washing soda तो मैं washing soda पहली बता चुका हूँ, washing soda का दूशा नाम क्या होता है, धावन soda धावन soda को मैं क्या बोलता हूँ, Na2CO3, क्या बोलता हूँ, Na2CO3 बोलता हूँ, धावन soda को और मैं क्या बोलता हूँ, sodium carbonate, क्या बोलता हूँ, sodium carbonate, तो एक answer क्या होने बाला है, 4 कास्टिक सोडा I have already discussed इसको मैं क्या बोलता हूँ NaOH बोलता हूँ sodium hydroxide बोलता हूँ तो यह क्या हो जाएगा कास्टिक सोडा हो जाएगा इसको मैं बोलता हूँ NaOH, Na का मीनिंग sodium, OH का मीनिंग hydroxide, sodium hydroxide बीभी दराइट आंसर, नीला थोता, I have already discussed a lot of times, copper sulfate means, आंसर बीभी दराइट, हाइपु का मीनिंग क्या होता है, this is the sodium thaiosulfate, then match it A4, पहले A का 4 है, and B का 1 है, 4, 1 इसी मैं है, तो इसका correct answer क्या हो जाएगा B, we will move on to the next question, next question I have already discussed, answer बीभी दराइट, नीला थोता क्या है, this is the same question, copper sulfate, नीला थोता क्या है, this is also the same question, copper sulfate भी दराइट आंसर, oxygen अनपच्टित होती है, this is one of the important question, कि oxygen किसमें अनपच्टित होती है, तो जो इसका answer होने वाला है, वो kerosene होने वाला है, अब kerosene क्यों हुआ, क्योंकि actual में जो kerosene होता है, जो मेरे पास में केरोशन ओयल होता है, यह क्या है, कि एक तरीके से hydrocarbon के अंदर आता है, और hydrocarbon में क्या होता है, कि only hydrogen और carbon exist करता है, hydrogen और carbon exist करता है, जब hydrogen और carbon exist करेगा, तो यह क्या होता है, absence of oxygen होता है, तो इसका right answer क्या हो जाएगा, यह होगा, next question we have, ने मिलक मैंसे, किस अमल में oxygen नहीं है, तो यह तो बहुत simple question है, अगर मैं nitric अमल की बात करता हूँ, तो इसका क्या formula होता है, HNO3, तो यहाँ पे oxygen मुझे present है, अगर मैं sulfuric acid की बात करता हूँ, तो इसका formula क्या होता है, H2SO4, यहाँ भी oxygen present है, अगर मैं SCL की बात करता हूँ, तो SCL में कहीं भी मुझे oxygen region नहीं आ रही है, तो इसका जो right answer है, right answer इसका क्या होगा, C baby the right answer, now we will move on to the next question, जल में carbon dioxide प्रहुइट करने पर, जो soda water होता है, उसकी क्या प्रकरती होती है, I have discussed first question, this is the same question, अम्लिय प्रकरती का हो जाएगा, ये भी बता चुका हूँ, कि इसकी अम्लिय प्रकरती क्यों होती है, next question बिलविदा, जब Eno लवड को जल में डाला जाता है, तो जो बुलबुले बनते हैं, उसका क्या कारण होता है, Eno में पता है, MGS का whole twice होता है, तो अगर मैं bleaching powder की बात करता हूँ, तो bleaching powder का meaning क्या होता है, या तो मैं इसे calcium hypo chloride बोलता हूँ, या मैं इसको calcium oxy chloride बोलता हूँ, ये किसके स्काम में आता है, अगर मैं bleaching powder का use देव हूँआ, तो इसका use होता है, कि जो swimming pool होता है, उसको clean करने के लिए, इसको मैं बोलता हूँ, calcium oxy chloride बोल सकता हूँ, और calcium hypo chloride में बोल सकता हूँ, this is the, be with the right answer, next question we have, calcium powder में, bleaching powder में कौम सा राशन निक्योगी होता है, same question, calcium oxy hypo chloride, ने मिलकर मैं से कौम सा एक कथन सही नहीं है, तो इन मैं से हमें देखना है, परिस प्लास्टर के इस्ताफंदर में ब्रद्धी होती है, सही है विवाद, gypsum, cement में gypsum का योग, उसके इस्ताफंदर को, उसकी जो rate of reactions होती है, उसको decrease करने के लिए किया जाता है, ये भी बात बुलकुल सही है, सभी छारी मिर्दा दातु, जलाविज लवड उत्पन करती है, this is also correct, शारी मिर्दा दातु में यही सब आती है, B, E, M, G, barium तथा estonium प्रकरती में मुक्त रूप से पाए जाते हैं, ये मेरा गलत है, ये असत सही नहीं है, तो ये मेरा क्या है, ये सही नहीं है, जो barium and estonium होती है, ये मुक्त रूप स्था में नहीं पाए जाती है, तो ये इसका right answer क्या हो जाएगा, D, B, B, the right answer. Now we will move on the next question, next question है मेरे पास, मैंने मेरे लेकित मैंसे, किस लवड को पिट देन, खाद नमक के रूप में उपयोग नहीं करना चाहिए, ये answer हो सकता है, क्योंकि यहाँ से जो हमें salt मिलता है, वो किसकी form में मिलता है, एक solid form में मिलता है, तो हम उसे खाद नमक के रूप में यूज नहीं करते हैं, तो इसका जो मेरे साब से right answer होना चाहिए, that is the B, B, the right answer. Next question है मेरे पास में, NACL किससे बनता है, अब देखो यह बहुत important question है, इसको discuss करते हैं, कि NACL किससे बनता है, तो NACL बनने के लिए मुझे क्या है, strong acid और strong base की need होती है, अगर मैं strong acid और strong base की reaction कराता हूँ, उसको मैं neutralization reaction बोलता हूँ, तो मुझे क्या मिलता है, NACL मिलता है, मैं इस बात को और अच्छे ढंक से समझने ही कोशिस करता हूँ, कि जब मैं acid, मेरे पास मैं acid और मैं base की reaction कराया मैंने, तो acid और base की reaction कराने पर मुझे क्या मिलता है, salt पिलस H2 मिलता है, यह बात हम सब लोग जानते हैं, और जो यह reaction होती है, अब क्या है, मुँआरे पास में कुछ condition होती है, ऐसे लिखूंगा, इसका मतलब होगा strong acid, और S भी लिखूंगा, इसका मतलब होगा strong base, जब मैं strong acid और strong base की जब मैं reaction कराता हूँ, तो मुझे क्या मिलता है, NACL मिलता है, और जो इसकी pH value होती है, वो मेरे पास में क्या होती है, 7 होती है, क्या होती है, pH value 7, अगर मेरे पास में strong acid हुआ, और मेरे पास में weak base हुआ, तो मुझे मिलेगा तो salt, मुझे मिलेगा salt, लेकिन जो उसकी pH value है, that is less than 7, और अगर में strong base, और अगर मेरे पास में strong base होगा, और अगर मेरे पास में weak acid होगा जब मैं इसकी reaction कराँगा तो फिर भी मुझे salt ही मिलेगा लेकिन जो pH होने वाला is pH that is greater than 7 और अगर मैं एक मेरे पास में WB का मतलब है weak base और WA का मतलब है weak acid जब मैं इसकी reaction कराता हूँ तो इसकी reaction नहीं होती है इसका क्या answer हो जाएगा no reaction तो मेरा answer which one be the correct option इसका answer होने बाला है B मजबूत अमल और मजबूत सार से strong acid और जब मैं strong base की reaction कराता हूँ तो मुझे NaCl मिलता है और उस NaCl की जो value होती है जो pH value होती है that is equal to 7 तो I have discussed where the value less than 7 where the value greater than 7 and why it is reaction happening and strong acid and strong base I have already discussed strong acid में कौन-कौन आता है H2SO4, HCl, HNO3, D-Jolard, the strong acid अगर मैं strong base की बात करता हूँ KOH, NOH, ये सब किसके अंदर आते है strong base के अंदर आते है और अगर मैं weak base की बात करूँगा MJOH का whole twice, ALOH का whole twice ये सब किसके अंदर आते है ये weak base के अंदर आते है Now we will move on the next question Next question है मेरे पास में I have already discussed BBB the correct answer This is one of the important question करने में लेकित मैंसे कौन सा सही सुमेलित नहीं है तो अगर मैं silver bromide की बात करूँगा तो silver bromide होता है वो मेरा क्रतिम प्रकास अंसलेशर के यूज नहीं होता जो silver bromide होता है जो मेरे फोटोग्राफी की जो प्लेट होती है उस पे मैं इसको चढ़ाने के लिए यूज करता हूँ silver bromide को तो ये मेरा क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा तो यही मेरा सही आंसर है silver bromide के रतिम बरसा में यूज ज़ता है बल्कुल सही है नेक्स्क्वासन मिल भी दा फोटोग्राफी की प्लेट परने में से किसकी परफ चढ़ाई जाती है silver bromide की परफ फोटोग्राफी की परफ चढ़ाई जाती है next पॉसन मेरे पास में फोटोग्राफी में प्रिव्फ होने वाला sodium thyosulfate का use करता हूँ तो यह मेरे पास मैं इसका a right answer होगा next question है photograph में प्रयोक्त होने वाला hypo billion this is the same question sodium thyosulfate and next question we have photography में इस थाई करड के रूप में प्रयोक्त होने वाला रसाइन है same question sodium thyosulfate यह photograph में यूज होता है negative image को negative बहुत जो positive image हमारी होती है उसको सही करने के लिए उसको correct करने के लिए मैं sodium thyosulfate का यहाँ पर use करता हूँ next question फिर मेरे पास में again photography में तथा anti-clore के रूप में anti-clore का मीनिंग है अगर मेरे पास में कहीं भी chlorine increase कर जाती amount में तो उसको क्या anti-clore करने के लिए उसको वहां से किलोरियन को निसकाशित करने के लिए पी में किसका यूज करता हूँ sodium thyosulfate का यूज करता हूँ और photography में तो sodium thyosulfate का यूज होता ही होता है next question है मेरे पास में निमलिकित पधारतों में से कौन सा photography में एक anti-clore के रूप में काम करता है same question sodium thyosulfate will be the right answer इन में से कौन सा सबसे अधिक स्यान है स्यान का मीनिंग होता है viscosity और viscosity का मीनिंग क्या है rate of deformation जैसे जैसे हमारा जो water है जब water की layer flow करती है तो एक दूसरे का approach करती है जैसे ये मेरे पास में water की layer है और ये second layer है इसको रोकने का काम करती है तो जो ये होता है water तो इसमें इतना ज़्यादा force नहीं होता है लेकिन इसमें जो सबसे ज़्यादा अधिक viscosity होती है वो किसकी होती है सहद की होती है इन में क्या है जो एक दूसरे की layer होती है वो बहुत ज़्यादा उनके बीच में force of protection होता है वो बहुत ज़्यादा रोकने का काम करती है तो इसमें जो सबसे अधिक viscosity होगी that is the honey will be the right answer next question है मेरे पास में same question sodium thaiosulfate this is the next question अपनी योगिकों से आईनी योगिकों से शम्मंदे निम्र कत्रों वो विचार कीजिए आईनी योगिक एलकुहल में अविल्य होते है जो आईनी योगिक होते है आईनी योगिक का मीनिंग होता है उनके पास में जैसे H प्लस आईन होता है तो वो क्या है कि alcohol में अविल्य होते हैं इन में से कौन सा कतन सही है तो ये बास सही है कि वो अविल्य होते हैं उसके अंदर विल्य नहीं होते हैं तो इसका right answer क्या हो जाएगा A will be the right answer और ठो सवस्ता में आईनी योग विद्धुत के उत्तम चालक होते हैं वो ठोस अवस्ता में होते हैं तो उनके पास में कोई भी positive charge नहीं होता अगर आप उसमें light भी या current flow करा होगे तो there will be no flow of the current तो इसका meaning क्या है कि ये मेरा wrong statement है और ये मेरा क्या है right statement है तो यहाँ पर ये पूरे page finish होते हैं तो अब इसको वीडियो आपको देखनी है और मुझे बताना है का आपको वीडियो किस तरीके की लगी like, comment and share thanks